शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।
मनपा कार्यालय स्थित सिटी ऑपरेशन सेंटर का उपयोग बड़ी अच्छी मात्रा में नहीं हो रहा था, जिसके चलते मनपा आयुक्त तुकाराम मुंडे इन्होंने तय किया कि स्मार्ट गवर्नेंस का काम होना चाहिए, जिससे शहर के नागरिकों के लिए साथ साथ फायदेमंद साबित हो और ट्रैफिक विभाग, दमकल विभाग के साथ साथ मनपा के सफाई कर्मचारी और कोविड को लेकर सरकारी अस्पताल तथा प्राइवेट अस्पताल आदियों पर पूरी तरह से नियंत्रित करने के लिए सिटी ऑपरेशन सेंटर यानी इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर से पूरा कंट्रोलिंग का कामकाज मनपा आयुक्त तुकाराम मुंडे इनके प्रमुख मार्गदर्शन में सभी विभाग के अधिकारी और कर्मचारी काफी अच्छा कामकाज कर रहे हैं। nagpur शहर का क्षेत्रफल काफी बड़ा है और nagpur शहर के क्षेत्रफल को देखते हुए मनपा प्रशासन के कामकाज भी सही दिशा में चल रहे हैं। जी हाँ, nagpur शहर में यातायात की एक बहुत बड़ी समस्या है। साथ ही साथ हर सड़क पर कहीं पानी के पाइपलाइन फूटे हुए हैं तो कहीं कूड़ा कचरा भी है। ऐसे में उन कर्मचारियों के ऊपर में मॉनिटरिंग करने के लिए और उनके ऊपर में पूरा कंट्रोल करने के लिए, साथ ही साथ यातायात के ऊपर में पूरा ध्यान देने के लिए मनपा के सिटी ऑपरेशन सेंटर का उपयोग किया जा रहा था। लेकिन अफसोस कि सिटी ऑपरेशन सेंटर का उपयोग बड़ी मात्रा में नहीं हो पा रहा था, जिसके चलते मनपा के आयुक्त तुकाराम मुंडे इन्होंने ये तय किया कि स्मार्ट गवर्नेंस होना चाहिए। इसके लिए इसके लिए ट्रैफिक प्रदूषण की जो लापरवाही हो रही है उसको दुरुस्त किया जाए। इमरजेंसी दुर्घटना में दमकल विभाग को जल्द से जल्द घटनास्थल पर पहुंचने के लिए सुविधा हो और इसलिए पूरे nagpur शहर में 3600 कैमरे लग चुके हैं, जिससे पूरी तरह से उसकी निगरानी की जाती है। सड़कों पर पानी भरने पर सफाई की टीम के जरिए सड़क को साफ भी किया जाता है। खास बात तो यह है कि हर जोन की टीम इसके लिए पूरी तरह से काम करते हुए नजर आ रही है, क्योंकि हर क्योंकि हर जोन के अधिकारी और कर्मचारियों के ऊपर में मनपा के आयुक्त तुकाराम मुंडे इनकी पैनी नजर जो है। हर जोन की टीम को इसी सिटी ऑपरेशन सेंटर यानी इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर से पूरा कंट्रोलिंग किया जाता है। स्क्रीन पर आप देख रहे हो कि एक कर्मचारियों को मनपा आयुक्त ने फोन कर इसकी जानकारी दी और उसने वहां पे किस तरह की स्थितियां बनी हुई है और क्या दिक्कतें उस सड़क पर आई है इसका बयां उन्होंने किया, जिसके बाद शहर को स्वच्छ, सुंदर और बेहतरीन रखने के लिए किस प्रकार से नियंत्रण किया जाता है इसके बारे में मनपा के आयुक्त तुकाराम मुंडे इन्होंने INBCN के संवाददाता को फोन पर बात करने की इजाजत दी, जिसके चलते मेडिकल चौक स्थित एक कर्मचारी ने फोन पर बात करते हुए INBCN टीम को वहां के हालात के बारे में बताया और वहां जिस प्रकार से समस्या आ रही थी उसको छुड़ाने के लिए पुरजोर कोशिश की।
कहने का तात्पर्य यह है कि इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर ये पूरी तरह से nagpur के हर लगे हुए कैमरे के ऊपर में पैनी नज़र गड़ाए हुए है और चप्पे चप्पे की जानकारी इसी इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर के माध्यम से दमकल विभाग, पुलिस प्रशासन और साथ ही साथ मनपा प्रशासन को पल पल की जानकारी मिलती है, जिसके चलते एक बहुत बड़ी दुर्घटना या बहुत बड़ी घटना होने से इसकी रोकथाम की जा सकती है। अगर कोई कैमरे में इस प्रकार की गलत हरकतें करते हुए नजर आए तो उसके ऊपर में कार्यवाही भी की जा सकती है। इस सेंटर के मा-, माध्यम से कैसे कामकाज चल रहे हैं, इसका हमने एक मुआयना करने जब म्यूनिसिपल कमिश्नर आए, उन्होंने वहाँ के एक कर्मचारी कलोड़े से बात की। कलोड़े इस समय में स्क्रीन पर आपको दे, देख रहे हैं और, और मोबाइल से हम भी उनसे बात करें। कलोड़े जी, ये बताइए कि जिस वहाँ पे क्या हुआ था, पानी आखिरकार क्यों रुक गया है, क्या कहना चाहोगे? तो दिनेश कलोड़े थे जिन्होंने बात करते हुए ये बात आया कि उनको जैसे ही फौरन यहाँ से जो भेजा गया, वे तत्काल मेडिकल चौक के उस, अ, जगहों पे है जहाँ पे काफ़ी पानी जमा हुआ था, ट्रा-, यातायात भी बढ़ गई थी। ऐसे समय में कुछ वहाँ सफाई कर्मचारियों ने सफाई करते हुए नजर आए और वहाँ डामरीकरण करने की बात उन्होंने कही तो साहब ने भी उसकी दखल ली है। अब देखना ये होगा कि कितने जल्दी डामरीकरण होता है और शहर को स्वच्छ और सुंदर बनाने में मनपा प्रशासन क्या कामकाज करती है, इस और भी लोगों की निगाह लगी हुई है। एक बात तो सही है कि इस सेंटर के माध्यम से पूरा मॉनिटरिंग किया जा रहा है और हर कर्मचारियों पर उन पल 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 की जानकारी उनसे ली जा रही है और उनसे कामकाज किए जा रहे हैं। कहने का तात्पर्य है कि मनपा प्रशासन द्वारा ये जो पहल की गई, ये जो कामकाज है, इस सेंटर के माध्यम से बखूबी के साथ किया जा रहा है, जिससे शहर की जनता को काफ़ी सहयोग होगा और मदद भी मिल सकती है। कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS, nagpur.